हाय एवरीवन, अब तक हम लोग Next.js and MongoDB के अंदर दो APIs बना चुके हैं, get API and post API। अब हम लोग बात करने वाले हैं put API की। और put API हम लोग कब यूज करते हैं? जब भी हमें किसी डाटा को अपडेट करना होता है। ये चीज़ इंटरव्यूज के अंदर भी पूछी जाती है कि put API आप कब यूज करोगे, तो आप कह सकते हो जब भी हमें किसी डाटा को अपडेट करना हुआ। अब अपडेट का मतलब क्या है? मान लो आपके पास एक कलेक्शन है जहाँ पे बहुत सारे प्रोडक्ट स्टोर हैं, आप किसी भी एक प्रोडक्ट को अपडेट करना चाहते हो, उसका प्राइस, कलर, उसका नेम, उसकी कैटेगरी, जो भी आप अपडेट करना चाहते हो वो आप put API method के साथ में कर सकते हो। इस पार्ट के अंदर हमें क्या क्या करना पड़ेगा? सबसे पहले हमें एक न्यू API राउट बनाना पड़ेगा पुट मेथड के लिए। एग्जिस्टिंग जो API method है उसमें हमारा काम क्यों नहीं चलेगा? देखो एग्जिस्टिंग हमारा मेथड है यहाँ पे, अगर आप चेक करोगे API के अंदर, देखो ये वाला, इसके अंदर हम लोगों ने गेट और पोस्ट दोनों बनाई थी। पुट यहाँ पे क्यों नहीं आ सकता? मैं आपको इसका आंसर दे दूंगा अभी थोड़ी देर बाद में जब मैं कोड करना स्टार्ट करूंगा। ऑलराइट, अच्छा, ये एक API राउट बनाने के बाद में हमें थोड़ा सा कोड करना पड़ेगा ताकि हम लोग हमारे प्रोडक्ट को डेटाबेस के अंदर अपडेट करवा पाए Next.js के साथ में, API के साथ में। और लास्ट में हमारी API को टेस्ट करेंगे Postman के साथ, और नेक्स्ट वाले पार्ट के अंदर इसको हम लोग UI के ऊपर इंटीग्रेट भी कर लेंगे। ये हमारी प्लेलिस्ट है जिसके अंदर ऑलरेडी 50 वीडियोस आ चुकी हैं और भी बहुत सारी वीडियोस आएंगी। ये प्लेलिस्ट आपकी डेफिनेटली हेल्प करेगी Next.js की जॉब के लिए भी, Next.js के प्रोजेक्ट के लिए भी। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, पूरी प्लेलिस्ट आपको देखनी है अच्छे से। अच्छा, अब आते हैं कोड के ऊपर और एक न्यू राउट क्रिएट करते हैं। बट उससे पहले एक बहुत सिंपल क्वेश्चन जो आप मेरे से पूछ सकते हो कि देखो जब हम लोगों ने गेट और पोस्ट यहाँ पे यूज करे हैं तो पुट के लिए हम लोग एक न्यू राउट क्यों बना रहे हैं? इसका रीजन ये है कि जब भी हम लोग put API use करते हैं ना, तो हमें दो तरीके से पैरामीटर पास करने पड़ते हैं। अगर देखो इस वाली put API को समझो आप, जो हमारी पुराने वाली API थी, जो प्रोडक्ट की आईडी होती है, नाम होता है, उसको हम लोग डायनेमिक रखते हैं। यहाँ पे प्रोडक्ट की आईडी 10 भी हो सकती है, 20, 30, 40, 50 कुछ भी हो सकती है, ये डायनेमिक रहेगा। बट जो अब तक हमारे पास राउट बना हुआ है ना, ये डायनेमिक राउटिंग का पार्ट नहीं है, एक स्टैटिक है, ठीक है। तो इसके लिए हमें एक डायनेमिक API राउट बनाना पड़ेगा। वो कैसे बना सकते हैं आपको अभी पता चल जाएगा। इवन मैं आपको जब स्टैटिक API वाली लिस्ट बताई थी उसके अंदर भी मैंने आपको बताया था, मैं अगेन आपको बता देता हूँ। सिंपली आपको क्या करना है, एक न्यू फोल्डर बनाना है और इसके अंदर जो फोल्डर का नाम रहेगा ना वो इस तरीके से ब्रैकेट के अंदर लेना है। अब ब्रैकेट के अंदर से Next.js समझ जाएगा कि जो ये राउट है ना ये डायनेमिक होने वाला है, यहाँ पे लास्ट वाला पार्ट कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सिंपली लिखने वाला हूँ प्रोडक्ट आईडी, ठीक है, प्रोडक्ट अंडरस्कोर आईडी आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो, बट मैं सिंपली ऐसे रखने वाला हूँ प्रोडक्ट आईडी। अच्छा, उसके बाद में इसके अंदर भी हमें सेम इसी तरीके से एक पेज बनाना पड़ेगा जिसका नाम रहने वाला है राउट बनाना पड़ेगा, राउट डॉट जेएस करके। तो हमारे पास यहाँ पे पहले एक प्रोडक्ट्स वाला फोल्डर है, उसके अंदर एक प्रोडक्ट आईडी वाला फोल्डर है, इसके अंदर हम लोग हमारा काम करने वाले हैं। तो सिंपल सी पहले मैं एक जस्ट सिंपल सी एक पुट रिक्वेस्ट बना के देखता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख, रखूंगा सिंपली फंक्शन, उसका नाम रखेंगे पुट, इस तरीके से, ठीक है। और देखो इसके साथ में हमको क्या करना पड़ेगा ना, यहाँ पे एक्सपोर्ट करना पड़ेगा और ये असिंक भी रहने वाला है बिकॉज इसके अंदर हम लोग डेटाबेस की कनेक्टिविटी करने वाले हैं, तो इसमें हमें कुछ असिंक ऑपरेशंस करने, करने पड़ेंगे। आ, डेटाबेस के साथ में, MongoDB के साथ में। जैसे आप लोगों ने देखा था ना यहाँ पे अवेट वगैरह यूज करा था लास्ट वाले पार्ट के अंदर, सेम इसी तरीके से, ठीक है। अच्छा, ये हमारा पुट रिक्वेस्ट बन गया। अब हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे रिक्वेस्ट जिससे हमारा डेटा आएगा और एक हमें कंटेंट, इसका नाम आप कुछ भी कर सकते हो, रिक्वेस्ट कंटेंट कोई जरूरी है, बस मैं रख रहा हूं यहाँ पे, ठीक है। इसके अंदर हमारी डायनेमिक, डायनेमिक आईडी आएगी और इसके अंदर हमारा डेटा आने वाला है। इस, इनको एक बार के लिए प्रिंट करवा के देख लें। अच्छा, प्रिंट पहले हम लोग आईडी गेट करेंगे कि मैं कौन सी डायनेमिक आईडी की बात कर रहा था उसके बारे में बात करने वाले हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सिंपली क्या करूँगा, कंसोल डॉट लॉग करवाऊंगा कंटेंट को इस तरीके से, और यहाँ से कुछ रिस्पॉन्स भी जाना चाहिए हमारे यूजर के पास, ठीक है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ऊपर से जैसे हम लोग पहले भी नेक्स्ट रिस्पॉन्स यूज करते थे ना, इसको आप कॉपी कर लो या फिर डायरेक्ट लिख लो, ठीक है। तो मैं इसको यही करने वाला हूँ, रिटर्न नेक्स्ट रिस्पॉन्स, ये अपने आप ऊपर से इंपोर्ट हो जाएगा। डॉट जेसन यूज करना है और जेसन के अंदर आप सिंपली यहाँ पे दो चीजें डाल सकते हो। एक तो जो आपका रिजल्ट रहने वाला है, तो मैं अभी के लिए रिजल्ट यहाँ पे ब्लैंक डाल देता हूँ, एक कॉन्स्ट ले लेता हूँ, रिजल्ट बाय डिफॉल्ट ब्लैंक डाल देता हूँ इसको, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग डालेंगे रिजल्ट कोमा सक्सेस, सक्सेस आप कुछ भी डाल दो, ट्रू फॉल्स जो भी आप डालना चाहते हो, ठीक है। तो एक बार के लिए इसको हम लोग चेक करते हैं कि ये प्रॉपरली काम कर रही है या नहीं कर रही है, रिक्वेस्ट है हमारी, ठीक है। सो मैं एक यहाँ पे न्यू टैब ओपन करूंगा Postman के ऊपर, यहाँ से पुट सेलेक्ट करूंगा और इसका पाथ दूंगा मैं। तो पाथ इसका कुछ इस तरीके से आएगा, एपीआई प्रोडक्ट्स, और जो ये लास्ट वाला रहेगा ना ये डायनेमिक रहने वाला है, जैसे कि 10 आईडी हो गई, 20 आईडी हो गई। जैसे मैं इसको हिट करता हूँ, देखो यहाँ पे आ गया 200 आ गया, और कंसोल डॉट लॉग के ऊपर देखो हमारे पास क्या आ गई, इसकी प्रोडक्ट आईडी 10 डायनेमिक आ गई। अब अगर प्रोडक्ट आईडी मैं यहाँ पे डाल देता हूँ 20, हिट करता हूँ और यहाँ पे आता हूँ तो देखो इसकी आईडी कितनी आ गई 20, यानी कि ये वाला जो डाटा है हमारा डायनेमिक मिल गया हमें, ठीक है। आप लोगों ने बहुत सारे एप्लीकेशन के अंदर देखा होगा ना कि यूआरएल चेंज होता रहता है किसी प्रोडक्ट के क्लिक करने के ऊपर एंड ऑल, तो वो इसी तरीके से होता है, हम लोग आईडी को डायनेमिक लेते हैं। अच्छा, बट आईडी क्या हमारे इसी तरीके से आएंगे? अगर मैं यहाँ पे MongoDB को ओपन करता हूँ, MongoDB एटलस को, इसको हम लोग टूल को यूज कर रहे हैं ना, आपको पता होगा लास्ट की 3-4 वीडियो से मैं इसके बारे में बता रहा हूँ। अगेन मैं इसको ऊपर यहाँ पे फिर से साइन अप करूंगा, मतलब साइन अप कर लो, लॉगिन कर लो, एक ही चीज़ है। जब हम लोग यहाँ से जीमेल से कर रहे होते हैं तो मुझे मेरी कलेक्शन है वो यहाँ पे एग्जिस्ट करते हुए दिख जाएगी जो हम लोगों ने लास्ट वाले पार्ट के अंदर बनाई थी। सो, ये थोड़ा सा जो ऑनलाइन टूल होता है ना, थोड़ा सा स्लो होता है एज कंपेयर टू जो हमारा लोकल MongoDB होता है। यहाँ पे कलेक्शन को ब्राउज करवाऊंगा और हमारे पास यहाँ पे प्रोडक्ट की कलेक्शन दिखेगी हमें। देखो इसकी आईडी देखो, एक ऑब्जेक्ट आईडी है और थोड़े अलग तरीके से बनी हुई है ऑब्जेक्ट आईडी, ठीक है। हमारे पास 6 रिकॉर्ड्स में आप यहाँ पे देख भी पा रहे हो, ठीक है। आ, अच्छा, इसको मैं कैंसिल करता हूँ, कुछ और है। अच्छा ठीक है। सो छह रिकॉर्ड में क्या क्या है, आईडी, नेम, प्राइस, कलर, ये चीजें हैं हर एक रो के अंदर। तो आईडी हमारे कुछ इस तरीके की रहने वाली है, ठीक है, समझ गए आप। तो इसको मैं यहाँ पे कॉपी करके Postman में इस तरीके से जाएगी, बट ये जाएगी कैसे, इस तरीके से भी क्यों जाएगी, क्वेश्चन ये आएगा। देखो जब भी हम लोग यहाँ पे जो लिस्ट रहेगी ना, मैं इसको ओपन करके दिखाता हूँ प्रोडक्ट्स। यहाँ पे अपडेट का बटन रहेगा, जैसे उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो एक न्यू यूआरएल ओपन होगा जिसके अंदर यहाँ पे उसकी आईडी जैसे टेन ट्वेंटी होगी, वो वाली आईडी भी एग्जिस्ट करेगी, ठीक है। और सेम इसी तरीके से एपीआई के साथ भी यहाँ पे जो आईडी रहेगी डायनेमिक जाएगी, ठीक है। ओके, सो अब हमें क्या करना है, इस आईडी को, ये आईडी तो हमें गेट हो गई यहाँ पे। सो अब हमें यहाँ पे बॉडी भी तो डालनी पड़ेगी ना, जो हमें डाटा अपडेट करवाना है, जो भी चीज़ चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, जेसन लिखता हूँ एक बार के लिए, ठीक है। जेसन हम डाटा होते हैं, और इसका लेट से किसी एक प्रोडक्ट का मैं नाम चेंज करना चाहता हूँ, किसी भी एक प्रोडक्ट का। और फॉर एग्जाम्पल जो ये नोट टेन है ना, मैं इसका यहाँ पे लिखना चाहता हूँ नोट टेन की जगह पे इसको फाइव जी करना चाहता हूँ। मान लो उन्होंने फाइव जी कुछ के लिए कुछ अपडेट वगैरह कर दिया, प्राइस में कुछ भी चेंज कर दिया। अब यहाँ पे नोट टेन फाइव जी करना चाहता हूँ मैं इसको, तो इसके लिए मुझे सबसे पहले इसकी आईडी चाहिए चाहिए होगी, ठीक है। तो आईडी मैं कहाँ पे पास करूंगा, यहाँ पे, बट उसका जो नेम होगा वो अपडेट हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे नेम करता हूँ इस तरीके से, कोलन लगा के नेम होगा, और यहाँ पे कर देता हूँ नोट टेन फाइव जी, ठीक है। अब जैसे मैं हिट करता हूं, अभी के लिए कुछ भी नहीं होने वाला, बस रिक्वेस्ट गई है बिकॉज हमने कोड नहीं लिखा। तो इस डाटा को पहले एक्सेस करने की कोशिश करना है कि हमें जैसे हमें यहाँ पे रिकॉर्ड मिल गया तो क्या ये वाला डाटा भी मिल रहा है, बिल्कुल ठीक है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, तो जो ये कंटेंट था इसको हम लोगों ने यहाँ पे करा, इसको मैं यहाँ पे कर लेता हूँ। दो चीज़ होती है मैं जब भी अपडेट कर रहा हूँ तो एक फिल्टर, एक जो डाटा होता है। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ फिल्टर कॉन्स्ट फिल्टर, और इसको मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कंटेंट डॉट, यहाँ पे आते हैं, इसकी आईडी मिल रही थी मैं प्रोडक्ट आईडी इस तरीके से, ठीक है। Content dot params dot product ID, ठीक है। अब इसको मैं यहाँ पे कंसोल करवाने की कोशिश करता हूँ फिल्टर को, ताकि मैं सबसे पहले आईडी को निकाल पाऊँ, ठीक है। तो अगेन मैं फिर से एक बार के लिए इसको हिट करूंगा एंड चेक करूंगा कि क्या हमें यहाँ पे आईडी मिल गई। आईडी हमें नहीं मिली, कुछ इसमें एरर है। सो मैंने क्या मिस करा है, पैरम्स की शायद मैंने स्पेलिंग मिस करी थी, अगर वो ठीक होगी तो चल जाना चाहिए, ठीक है। तो अब हम लोग देखते हैं यहाँ पे, यहाँ पे हमें ये आईडी मिल गई डायनेमिक, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ पे क्या करूँगा, जो फिल्टर था हमारा इसको बिल्ड करूंगा। तो सबसे पहले यहाँ पे लिख देता हूँ मैं प्रोडक्ट आईडी लिखता हूँ इसको, और फिल्टर मैं इसके नीचे बिल्ड करूंगा कॉन्स्ट फिल्टर इस तरीके से। और फिल्टर में मैं यहाँ पे क्या लिखने वाला हूँ, अंडरस्कोर आईडी, ठीक है। और यहाँ पे क्या रहने वाली है, प्रोडक्ट आईडी, ठीक है। अंडरस्कोर आईडी मैंने क्यों लिखा, आप यहाँ पे आओ, देखो यहाँ पे आईडी किस तरीके से मेंशन है, अंडरस्कोर आईडी। अब ये मैंने कब बनाई थी, ये MongoDB अपने आप ऐसे ही बनाता है। जब भी कोई एक MongoDB के अंदर जितने भी डेटा इंसर्ट होंगे ना, उनके अंदर इसकी खुद की एक आईडी बनती है, ऑटो जनरेटेड आईडी बनती है, और वो हमेशा अंडरस्कोर आईडी करके ही होती है, ये फिक्स है, ठीक है। तो हम लोगों ने यहाँ पे फिल्टर एक बना लिया। अब जो हमारा डाटा था वो भी हमें चाहिए, तो डाटा आप रिक्वेस्ट को ना पेलोड का एक कांस्टेंट लेता हूँ, constant payload equal to आ, इसको मैं अवेट करवाता हूँ यहाँ पे, ठीक है। अवेट मैं इसलिए करवा रहा हूँ क्योंकि जो रिक्वेस्ट होगी ना उसकी हमें बॉडी निकालनी पड़ेगी, तो जेसन फॉर्मेट में निकालनी पड़ेगी, ठीक है। तो इस तरीके से करता हूँ मैं, और पेलोड जो ये अब पेलोड था इसको मैं यहाँ पे प्रिंट करवाता हूँ। तो अब मैं यहाँ पे आके जैसे इसको हिट करूँगा और यहाँ पे आऊँगा तो आ, तो देखो हमारे पास जो हम लोगों ने यहाँ पे नेम पुट करा था ये आ गया नोट 5G। अगर मैं 5G की जगह अभी के लिए नोट 5G मैक्स 5G कर देता हूँ ना, 10 मैक्स 5G, तो हमें यहाँ पे दिख जाना चाहिए। देखो ये मैक्स 5G भी दिख गया। तो अभी के लिए मैं यहाँ पे जस्ट 5G कर रहा हूँ। इसको मैं यहाँ पे अपडेट करवाऊंगा, राइट। अपडेट करवाने के लिए सबसे पहले हमें डेटाबेस का कनेक्शन भी चाहिए, जैसा हम लोग लास्ट वाले पार्ट में करते थे ना, यहाँ पे MongoDB को कनेक्शन करते थे और बाद में प्रोडक्ट्स वाली स्कीमा यूज करते थे। सेम इसी तरीके से हम लोगों को यहाँ पे भी चीज़ें करनी पड़ेंगी। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे MongoDB को इंपोर्ट करवाता हूँ। सो मैं यहाँ पे लेता हूँ अवेट mongoose डॉट कनेक्ट कर दूँ, और कनेक्ट के बाद मैं यहाँ पे डाल देता हूँ कनेक्शन एस टी आर, ठीक है। एस आर टी लिख रखा है क्या मैंने? अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं, एस आर टी लिख रखा है, आप इसको एस टी आर समझ लो, दैट्स ओके. शायद मैंने हर जगह पे गलती कर दी, बट दैट्स ओके, ठीक है। अच्छा, उसके बाद में आपको क्या करना है, अवेट करने के बाद में सिंपली जो हमारा प्रोडक्ट था उसको वेट करना है। तो आप यहाँ पे लिखो कॉन्स्ट रिजल्ट, जो यहाँ लिखा है ना इसको हटा के यहाँ पे लिखो रिजल्ट और यहाँ पे करो अवेट। अब ये अवेट करेगा किसका, जो हमारा प्रोडक्ट है। अब ये प्रोडक्ट कहाँ से आया, ये आया हमारे स्कीमा से, जो हम लोग हर लास्ट वाले पार्ट के अंदर भी यूज कर रहे थे। देखो प्रोडक्ट, ठीक है। तो प्रोडक्ट डॉट यहाँ पे आएगा find one and update, find one and update ढूंढते हैं हम लोग यहाँ पे, फाइंड वन एंड अपडेट, ये वाला कि एक ही वैल्यू को एक टाइम के ऊपर अपडेट करेगा, मल्टीपल को नहीं करेगा। और हम लोग आईडी यूज करें, दैट मींस एक ही प्रोडक्ट को अपडेट करना चाहते हैं, हम लोग सबको अपडेट नहीं करना चाहते, ठीक है। और इसके अंदर सबसे पहले डाल दो आप फिल्टर, ये वाला जो फिल्टर हमारा वेरिएबल है ये वाला, कि कौन सी आईडी के ऊपर अप्लाई होने वाला है, तो आईडी के ऊपर और जो हमारी प्रोडक्ट की आईडी होगी वो फिल्टर चला गया। अब जो हमारा पेलोड, जो चीज हमें अपडेट करनी है वो डाल देंगे। तो यहाँ पे हम लोग इस तरीके से इसको अपडेट भी कर देंगे। कंसोल की यहाँ जरूरत नहीं है, हटा देंगे अभी के लिए, बट रखते हैं, ठीक है। तो अभी के लिए अगर मैं यहाँ पे आके चेक करता हूँ, नोट वाली एक आईडी मिलेगी हमें, लेट मी चेक, नोट वाली कहाँ चली गई, देखो नोट टेन लिखा हुआ है इसके ऊपर, ठीक है। और अब मैं इसको अपडेट करता हूँ, तो अपडेट हो जानी चाहिए अगर यहाँ पे भी हमें टू हंड्रेड मिलेगा तो। यहाँ पे क्लिक करा, रिक्वेस्ट जा रही है एंड आई होप ये अपडेट हो जाना चाहिए। अच्छा, तो इसने देखो अभी अपडेट कर दिया, इसने बोला कि जो सैमसंग वाला था ना वो अपडेट हो गया। अब गलती से हम लोगों ने क्या करा, जो आईडी थी ना वो सैमसंग वाले की उठा ली थी, तो यहाँ पे जो आपको डाटा अपडेट होता हुआ दिखेगा इसके अंदर भी आपको सैमसंग वाला दिखेगा, ठीक है, जो सैमसंग फाइव जी वाला था। अगर इसको मैं एक बार के लिए यहाँ से हार्ड रिफ्रेश करता हूँ, बिकॉज जो नोड है वो थोड़ी कैशे बनाता है, राइट।
तो मैं इसको हार्ड रिफ्रेश करता हूँ, तो अब देखो ये दोनों फाइव जी हो गए, ठीक है। तो अभी के लिए मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले तो इसका नाम वापस से रिवर्ट कर देता हूँ, जो भी हम लोगों ने इसका नाम रखा था यहाँ पे कर देता हूँ सैमसंग एम फोर्टी फाइव जी, वापस से करता हूँ, इसका नाम हो गया। और अब इसको अगर एक बार के लिए रिफ्रेश करेंगे हम लोग, हार्ड रिफ्रेश करना पड़ेगा, तो ये सैमसंग एम जी आ गया। अब नोट टेन वाले की आईडी उठानी है और आईडी तो हमें यहाँ से ही मिलेगी, तो ये रही उसकी आईडी, ठीक है। इसको उठाता हूँ मैं अब और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ लास्ट वाली आईडी के अंदर, ठीक है। अब मैं इसको हिट करता हूँ तो अब मुझे बता देगा नोट टेन वाला चेंज हो गया भाई। और चेंज हुआ क्या, अब आते हैं हम लोग यहाँ पे, इसको अगेन रिफ्रेश करके देखते हैं एंड ये देखो अब इसके अंदर हम लोगों ने क्या कर दिया, सैमसंग वाला भी डाल दिया। अब मान लो सैमसंग वाला भी हम लोगों ने गलती से डाला है, तो यहाँ पे लिखेंगे नोट फाइव, नोट टेन फाइव जी, ठीक है। अब मान लो ये तो आपको अपडेट करना ही करना है, इसके साथ साथ आप एक और चीज अपडेट करना चाहते हो, प्राइस उसका अपडेट करना चाहते हो, सिंपली लिखो यहाँ पे प्राइस, और प्राइस कितना अपडेट करना चाहते हो। पहले इसका प्राइस क्या है, तीस हजार है। अब मान लो इसका अपडेट हो गया पैंतीस हजार हो गया, बिकॉज ये फाइव जी मोबाइल बन गया ना, तो इसका आप सिंपली कर दो थ्री फाइव जीरो जीरो एंड अब देखो इसका यहाँ पे आप चेक करोगे इसको तो इसका प्राइस अपडेट हो चुका होगा। देखो प्राइस और सब कुछ अपडेट होगा, किसी का कलर वगैरह भी अपडेट करना है, कुछ भी करना है तो आप यहाँ से कर सकते हो। ऑलराइट, सो आपको अपडेट वाली चीज़ पता चल गई। नेक्स्ट वाले पार्ट के अंदर इसको हम लोग इंटीग्रेट कर लेंगे यूआई के साथ में। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, बिकॉज देखो इससे आपको कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, बट मुझे इससे बहुत फर्क पड़ता है, बिकॉज जब आप चैनल को लाइक सब्सक्राइब कमेंट करते हो तो ये वीडियो और लोगों तक भी जाती है। और ये मेरा पेटीएम का डोनेशन नंबर है। Thank you everyone, thank you so much.